नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का सर्मा फेंटिसी ग्रूब में दोस्तों इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे आज के होने वाले सेकेंड मैच के बारे में यह मैच हैदराबाद और चेनली सुपर किंग के पीछ खेला जाएगा और यह मैच MCA Stadium पूने में होगा और इस IPL का यह 46 मा मैच है और सामके सारे 7 बजे आपको रेडी रहना है लेकिन आपको रेडी रहने का जो टाइम होगा वो आपका 6 पीमे क्यूंकि आप लोग जितना टाइम दो के फेंटिसी पे उतना अच्छा आपका रिजल्ट निकल के आएगा तो द आज जो दो मैच हुआ है इस ग्राउंड पे लोग स्कोरिंग मैच हुआ है और आज भी सेम ऐसा रने वाला है जो इंपोर्टेंट पीच रिपोर्ट आएगा जो टस्स से पहले आता है मैं आपको टेलिग्राम पे अपडेट कर दूंगा जिन भायों ने सर्मा फेंटेसी ग मैं कुछ इंपोर्टेंट बाते बता दूं दोस्तों मेरे घर में भी फंक्षन चल रहा है जिसके चलते यह वीडियो आपके पास काफी लेट से आ रहा है क्योंकि एक दिन में दो वीडियो बनाना और इस फंक्षन में मैं नहीं कर पा रहा हूं लेकिन तब भी मैंने टाइ इंपोर्टेंट है अब बात करते दोनों टीमों का प्लेंग लेवें हैदराबाद का देख लेते पहले अपसेक सर्मा केन बिलियमसन राउल टिर पार्डी माकरम नेकलस पूरन ससंग सिंग वासिंटन सुंदर मार्को जैंसर भूमनेस्वर कुमार उनमाल मलिक और टीन अट चल रहा है कोई प्रोब्लम नहीं लेकिन टेंशन मेरे को रहेगा कि मैं आपको किस तरह का टीम प्रोवाइड करूं तस्क के बाद यह आप लोग टेलिग्राम से जुड़ जाना दोस्तों अब बात करते दोनों टीमों का जो पिछला मैच हुआ था मैच नंबर उन उसमें चेनई ने क्या परफॉम किया था चेनई के पिलियर्ड ने क्या परफॉम किया था चेनई ने फर्स्ट पैटिंग करते हुए 154 का एस्कोर दिया था हैदराबाद को साथ बिगेट पर उतपा ने 15 एसकोर किया गैकवाट 16 मोहिन अली 48 मोहिन अली खेलेंगे तो मैं आपको केलिक्राम पर अपडेट कर दूँगा राइडू 27 सीवं दूबे 3 जडेजा 23 एमेस धोनी 3 और ब्रैबो 8 यह है चेनई का बॉलिंग परफॉमेस देख लेते बुंडेसवर 4 ओवर 36 एक विकेट मार्को जैंसन 4 ओवर 31 एक विकेट सुन्दर 4 ओवर 21 दो विकेट नटराजन चार ओवर 30 दो विकेट मलिक 3 ओवर 29 जीरो विकेट अमाकरम एक ओवर 8 और एक विकेट हैदरवाद का देख लेते हैं सेकेंड बैटिंग करते हूँ है हैदरवाद ने 17.4 ओवर में यह मैच को खतम कर दिया अब सेख सर्मार ने 50 में 75 मारके मैच को एक अरफा कर दिया बिल टिरफार्टी 15 में 49 बिलियम सन के बतला टिरफार्टी यह स्कोर कर दिया और नेकलस पूरण 2 में 5 बॉलिंग परफ़में देख ले तो महिकर स्टोधिरी ने 4 में 31 बिकेट महिस तिरक्षना ने 4 में 31 बिकेट जॉर्डन 3 में 34 जीरो जडेजा 3 ओवर 21 रन 0 बिकेट मोहिन की तरह जो ओपनर होएंगे उनके लिए तो उपर से गैकवार्ट नीचे से नटराजन सेकेंड भूमनेस्वर कुमार बर्सेज उतपपा ठर्ट मैसेज महिस तिरक्षना बर्सेज बिलियम सर यह कुछ इंपोर्टेंट मैचप है इसको आप लोग ध्यान में रखीगा राइ अब मैं आपको बताओंगा आज का गिबवे का कोचन काफी हलका है और सिर्फ और इक ही बिनर निकलके आएंगे इस वाले सेक्षन में और इस वाले वीडियो में कोश्चन है how many force scored in this match, इस match में आपको क्या लगता है, कितने चोके लगेंगे, बस यही कोश्चन है, सोजो कितना हलका कोश्चन है, आप लोग कोमेंट करो, कोमेंट कैसे करना है, hashtag सर्मा फैंटिसी ग्रूप यूच करो, और कोमेंट करो, कोमेंट करने से पहले दोस्तों चाइ important combination देखते है, first combination है small league, small league है मैं आपको यहां 9 pillars चून के दे रहा हूं, दो pillars आपको चूनना है, और मैं आपको test के पाद update कर दूँगा, pillars देख लेते हैं, पूरण, उथापपा, राइडू, तीर पार्टी, जडेजा, माकरम, ब्रैबो, नटराजन और यू मलिक, यह कुछ important pillars है, जिसको आपको ख्याल रखना है small league में, इसमें आप 2 pillars अपने से add कर सकते हैं, यदि CS के first batting करता है, तो आप धोनी को रख सकते हो team में, और arounder section में आप सुन्दर को रख सकते हो, अच्छे option है, और batting section में आपके पास different option में है, इधर से macrum को मैंने arounder section में पहले ही रख चुका हो, आप दूबे के साथ जा सकते हो, दूबे भी काफी अच्छे form में चल रहे हैं, और अच्छे pick बन के आ सकते हैं, ये था small league combination, इसी में आप captain by captain भी करना, जादे risk लेने की जरूरत नहीं है, captain by captain मैं आपको जो task के बार telegram पे provide करूँगा, इसी combination के साथ provide करूँगा ये था 9, इसमें आप 2 up night कर लेना, अब साथ मैं important grand league players बता रहों, जिसका selection percentage 50 से कम है, जो आज important हो सकते हैं, इसमें से 2 players को आपको protect team में try करना है, minimum 2, maximum 3, Williamson सोच लो कितने बड़े batsman है, इनका selection percentage 50 से कम है, यदि आज Williamson बड़ा पारी खेलते हैं तो आपके team में यूँ हो ज चल रहे हैं बड़ कभी भी आपको अच्छा score करके दे सकते हैं, पिटोरियस देथ में balling कराते हैं, important हो सकते हैं, सेंटनर भी important हो सकते हैं, क्योंकि यह pitch बड़ा है, और spinner को यहाँ फैदा मिलेगा, सुन्दर तो ऐसे important है, match up मैंने बताया सुन्दर के बारे में, और पिछल match बहुत खराब गया था, लेकिन यह baller ऐसा है कि आपको extra bounce भी देता है, इसनके ball में extra bounce है, क्योंकि इनका height काफी लंबे है, और starting में swing हो तो यह swing भी कराके दे सकते हैं, और आपको एक तरफा small league और GL में काफी अच्छे rank लाके दे सकते हैं, तो दोस्तों मैं उमीद करता हू कमेंट कीजेगा, फिर मिलते हैं नेक्स वीडियो में, तब तक के लिए जाहिए, keep winning, keep winning, bye